आयोतिया में हैदर गंज थाना इलाके के रहने वाले डी गाउं में कुल ड्रिंक पीने से एक ही परिवार के नो लोग बिहोश हो गए जानकारी के मताबिक गाउं की राजनीती से जुड़े परिवार की महीला से दो लोग काफी दिनों से मिनने आ रहे थे घटना से पहले भी दोनों लोग महीला के घर दो बोतल कुल ड्रिंक और देसी शराब के साथ मुरगा लाए थे लेकिन खाना खाने से पहले ही कुल ड्रिंक पी कर परिवार के साथ लोग समेत नो लोग बिहोश हो गए जिसके बाद सभी को जिला अस्पताल में भरती कराया गया है जहां सभी की हालत इस थेर बताई जा रही है जिला अस्पताल के डॉक्टर एके वर्मा ने बताया कि फूड पॉईजिंग की वज़ा से सभी लोग बिहोश हुए थे सबका इलाज चल रहा है और सभी लोग सुरक्षित हैं वही आशंका जताई जा रही कूल्ड रिंग में तेसी शराब मिलाई गई थी इनके कोई जानने वाले हैं उन्होंने को सामको गिफ्ट किया दो तीन बोटल गिफ्ट थी किया और पूरे परिवार ने मिलकर को प्या उसके बाद यह सारा प्रॉसेस हो गया यहां तक आने गा और अभी तक यह कंफर्म नहीं हो पाया कि कोल्ड रिंग कैसी थी खुली थी और यह कंडिशन में है भी नहीं की कंफर्म बता सकें की कोल्ड रिंग पैक थी की अंसील थी कैसी थी कुछ नहीं बता पा रहे हैं पीने के बाद सड़नली मैक्सिमम पंदर मिंट के अंदर यह लोग बेहोस हो गए इनकी बॉड़ी पूरी नूटिलाइज हो गई और अभी गटना वहीं पर हुई कल राम को लमसंग नोदस्क्यारव जी की पास आसपास की घटना आई तो हम तो लेकर नहीं है बट फैमली के और पुलीस की मदद से लोग लमसंगा बारा एक बज़े के आसपास हॉस्पिटल पहुंचे हैं लमसंग नो लोग हैं जिसमें से चार किसी ने स्प्राइट में कुछ मिला के पिला दिया जैसे इनको तुरत मुर्चा आने लगे और किसी किसी को उल्टी होने लगी और यह पेट दर्द की भी सकायत करने लगे यह रात में उसी तमें एक बज़े डेढ़ बज़े क्यासमा से हाला के भड़ती करा हैं अब सभी ठीक हैं इनको थोड़ा बहुत पानी वानी पिलाकर देखा गया है कोई इस टाइम कोई प्रावलम नहीं है और जैसा गार्जें चाहा रहे हैं कि छुट्टी कर दी जा तो छुट्टी करने जा रहा है